हेलो बच्चों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। आज ही कक्षा में हम देखेंगे हमारा परिवेश कक्षा 5 से चैप्टर है, ये आपका lesson 15 है और पाठ का नाम है यात्रा। जब हम कहीं सफ़र करते हैं, कहीं जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो वो हमारी यात्रा कहलाती है। यात्रा हमें बसों के माध्यम से, गाड़ियों के माध्यम से, ट्रेन के माध्यम से और एरोप्लेन के माध्यम से करते हैं। तो इस पाठ में जो यात्रा करते हैं और वो विमान और वो वाहन कैसे चलते हैं, इस संबंध में चर्चा करेंगे। तो बोर्ड वीडियो को पूरा देखें, ठीक है। और पढ़ते हैं पाठ। चंदन अपने खेत में काम कर रहा था, तभी उसका दोस्त सूरज आया। वह भी उसके काम में हाथ बटाने लगा। जब काम पूरा हो गया तो दोनों दोस्त एक पेड़ के नीचे बैठकर खाना खाने लगे। खाने खाते और बातचीत करते समय सूरज बोला, मित्र चंदन, मैं शहर गया था। शहर में गाड़ियों का मेला लगा है। मेले में मैंने ट्रैक्टर देखा। यदि हम ट्रैक्टर खरीद लें तो खेती करना आसान हो जाएगा। सूरज ने चंदन को शहर जाने के लिए तैयार कर लिया। अगले दिन चंदन और सूरज शहर के लिए जाने को तैयार हो गए और उन्होंने क्या किया, एक बस पकड़ी। उनकी बस रास्ते में ढाबे पर रुकी ताकि बस के यात्री कुछ जल जलपान कर लें। जलपान करके दोनों दोस्त बस में बैठने ही वाले थे कि तभी एक सुंदर सी बस उनकी बस के पास आकर रुकी। सूरज ने ड्राइवर से जिज्ञासा से पूछा कि ये बस अत्यंत सुंदर है। तब ड्राइवर ने उन्हें बताया कि ये सीएनजी बस है। सीएनजी, ये सीएनजी से चलती है, इसमें डीजल नहीं पड़ता है, इससे प्रदूषण भी कम होता है। तो सूरज और चंदन आपस में बात करते शहर पहुंचे। सूरज ने शहर पहुंचकर सीधे मेले वाले स्थान के लिए रिक्शा लिया। मेले में दुकानदार से ट्रैक्टर के बारे में पर्याप्त जानकारी ली। दोनों दोस्तों ने दोस्तों को ट्रैक्टर बहुत पसंद आ रहा था, परंतु ट्रैक्टर का मूल्य ज़्यादा था। उन दोनों के पास उतने रुपए नहीं थे। दोनों की आपस में जो आपस की बात दुकानदार ने सुनी तो वह बोला, भैया आप ट्रैक्टर किस्तों पर ले लो। फिर ये सुनकर दोनों दोस्तों में उत्साह आ गया, उन्होंने ट्रैक्टर खरीद लिया। अब उनके सामने समस्या थी कि ट्रैक्टर को गांव कैसे ले जाएं। दुकानदार ने कहा, आप दोनों परेशान ना हो, मेरा मित्र रहीम ट्रक वाला है, वह ट्रैक्टर को गांव पहुंचा देगा। ये सुनकर सूरज और चंदन बहुत खुश हुए। इसके बाद क्या हुआ, दुकानदार ने चंदन और सूरज को ये भी बताया कि इस ट्रैक्टर से आपको खेती करने में बहुत आसानी होगी, कम समय में और ज़्यादा काम आप कर सकेंगे। ट्रैक्टर डीजल से चलता है, इसका खर्चा भी कम आएगा। डीजल एक प्रकार का ईंधन होता है, इसको नोट कर लेंगे बच्चे। डीजल एक प्रकार का ईंधन होता है जो पेट्रोलियम के को कई चरणों में ठंडा करने से एक चरण में बनता है। इसका उपयोग वाहनों, मशीनों, संयंत्रों आदि चलाने में किया जाता है। दुकानदार ने अपने मित्र रहीम से ट्रैक्टर को गांव पहुंचाने को कहा। ट्रैक्टर में रहीम के साथ सूरज और चंदन भी बैठ गए। अब दोनों दोस्तों ने दुकानदार को धन्यवाद दिया और रहीम के साथ गांव की ओर रवाना हुए। रास्ते में चंदन और सूरज का रहीम भी मित्र बन गया और वह बोला, तुम दोनों चिंता मत करो, मैं तुम दोनों को ट्रैक्टर चलाना सिखा दूंगा। तीनों मित्रों की बातचीत में शहर से गांव का सफर कब कट गया पता ही नहीं चला। चंदन और सूरज जब ट्रैक्टर से ट्रैक्टर लेकर गांव पहुंचे, गांव के सभी लोग उत्साहपूर्वक इकट्ठे हो गए, क्योंकि उनके गांव में पहला ट्रैक्टर था। सभी ने उन दोस्तों को बधाई दी। चंदन से रहीम बोला, मित्र अब मुझे शहर वापस जाने की इजाज़त दो। तब चंदन और सूरज मुस्कुराए और रहीम से बोले, मित्र रहीम, तुमने हमारी बहुत सहायता की है, हम तुम्हें ऐसे ना जाने देंगे। तुम खाना खाकर आज रात आराम करो, अब कल जाना। रहीम दोनों मित्रों के प्यार को देखकर गांव में रुक गया और रात में सभी खा पी कर बातचीत करते सो गए। अगले दिन रहीम ने नाश्ता कर चंदन और सूरज से शहर जाने की अनुमति मांगी और कहा कि मैं जल्दी ही आकर तुम लोगों को ट्रैक्टर चलाना सिखाऊंगा। कुछ दिनों बाद रहीम स्कूटर से गांव आया। उसे देखकर चंदन और सूरज बहुत प्रसन्न हुए, उसका स्वागत किया। चंदन बोला, मित्र रहीम, तुम खा पीकर विश्राम करो, तब तक हम दोनों खेतों पर काम निपटा कर आते हैं। खेत पर जल्दी जल्दी काम करके दोनों दोस्त जब घर पहुंचे, रहीम उनका इंतजार कर रहा था। रहीम ने फिर ट्रैक्टर स्टार्ट किया और चंदन और सूरज को ट्रैक्टर सिखाना शुरू किया कर दिया। कुछ ही दिनों में मेहनत और जोश के साथ सूरज और चंदन ने ट्रैक्टर चलाना सीख लिया। फिर ट्रैक्टर चलाना सीखकर दोनों बहुत प्रसन्न थे। अब रहीम ने उनसे शहर जाने की अनुमति मांगी। रहीम ने दोनों को शहर आने का निमंत्रण भी दिया। चंदन और सूरज ट्रैक्टर से खेती करने लगे। उनके लिए खेती करना अब आसान हो गया था। दोनों की मेहनत रंग लाई, फसल बहुत अच्छी हुई। दोनों ने मिलकर फसल काटी और ट्रैक्टर पर फसल लाद कर शहर चल दिए। शहर पहुंचकर मंडी में फसल को बेचा। इसमें इसके बाद दोनों ने रहीम के घर की ओर प्रस्थान किया। रहीम उन्हें देखकर बहुत प्रसन्न हुआ। उसने ट्रक चलाना छोड़ दिया था। अब रहीम कार से मुसाफिरों को घुमाता था, यह उसका रोजगार था। रहीम ने चंदन और सूरज का ट्रैक्टर अपने घर पर खड़ा कर दिया। दोनों की अपनी कार में बिठाकर शहर घुमाने चल दिया। उसने दोनों को शहर की प्रमुख जगहों को दिखाया। रास्ते में चंदन ने रहीम से पूछा, मित्र क्या ये कार डीजल से चलती है? तब रहीम बोला, नहीं मित्र, ये कार पेट्रोल से चलती है। कुछ कारें डीजल और सीएनजी से भी चलती हैं। चंदन और सूरज ने रहीम से सीएनजी से चलने वाली बस देखी ही थी। उन्होंने कार भी देखने की इच्छा जाहिर की। ये भी पढ़ लें, सीएनजी क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी जानें। सीएनजी जो है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होती है। ये 200 से 250 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर के संकुचित दबाव में ये गैस वाहनों में ईंधन के रूप में उपयोग में लाई जाती है। इसके अवयव हैं मीथेन, ईथेन तथा प्रोपेन। और ये गैस रंगहीन, गंधहीन तथा हवा से हल्की होती है। ठीक है, ये नोट कर लेंगे। इसके बाद आगे पढ़ते हैं।
तो सीएनजी से चलने वाली बस देखी ही थी उन्होंने, कार भी देखने की इच्छा जाहिर की। रहीम ने उनको कार की दुकान पर ले गया जहां सीएनजी से चलने वाली कार थी। सीएनजी की कार देखकर चंदन ने दुकानदार से सीएनजी के बारे में पूछा कि ये क्या है। तब दुकानदार ने बताया सीएनजी संपीड़ित प्राकृतिक गैस एक प्राकृतिक गैस है। सीएनजी का के उपयोग से हमें बहुत से लाभ भी हैं, जैसे सीएनजी का उपयोग डीजल तथा पेट्रोल इंजन दोनों वाहनों में किया जा सकता है। सीएनजी से प्रदूषण काफ़ी कम फैलता है। पेट्रोल और डीजल वाली गाड़ियों की तुलना में सीएनजी का खर्चा कम होता है। पर्यावरण के लिए सीएनजी गैस अच्छी मानी जाती है। पेट्रोल और डीजल की तुलना में ये कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड और ऑर्गेनिक गैस कम उत्सर्जित करती है। सूरज और चंदन दुकानदार से नई नई जानकारी पाकर बहुत खुश हुए। इसके बाद रहीम दोनों मित्रों के साथ अपने घर आया। रास्ते में तीनों मिलकर शहर में जो नया देखा था और नई नई जानकारी प्राप्त किए थे उसी पर बातचीत करते थे करते रहे थे। चंदन और सूरज ने फिर अपने मित्र रहीम से गांव जाने की अनुमति मांगी। इसके बाद दोनों दोस्ती दोस्त खुशी खुशी गांव आ गए। अब आप अपने बड़ों से पता कर लिए करिए कि पेट्रोल और डीजल और सीएनजी से कौन से कौन से वाहन चलते हैं, इन वाहनों का मूल्य क्या है, प्रदूषण कम करने के लिए कौन कौन सी ईंधन का प्रयोग वाहन में करना चाहिए। तेल का भंडार सीमित है, इसे अपने बच्चों के लिए बचाएं, प्रत्येक बूंद से ज़्यादा लाभ लें। अब गाड़ी जब गाड़ी रोके तब इंजन बंद कर दें।